नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आज हम आपको पायरिया से राहत पाने के लिए कुछ घरेलू नुस्खों के बारे में बताने वाले हैं। दोस्तों, पायरिया जो होता है वो दांतों का एक रोग होता है जो मसूड़ों को भी प्रभावित करता है। इस रोग से ग्रस्त होने पर कई तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ जाता है। जैसे पायरिया की शुरुआत जो होती है वो दांतों को ठीक से देखभाल ना करने, अनियमित ढंग से जब तब कुछ ना कुछ खाते रहने के कारण तथा भोजन के ठीक से ना पचने के कारण होता है। वहीं लीवर की खराबी के कारण रक्त में अम्लता बढ़ जाती है। दूषित अम्लीय रक्त के कारण भी दांत पायरिया से प्रभावित हो जाते हैं। वहीं मांसाहारी तथा अन्य गरिष्ठ भोज्य पदार्थों का सेवन करना, गुटखा, तंबाकू आदि पदार्थों का अत्यधिक मात्रा में सेवन, भोजन को ठीक से चबा चबा कर ना खाने की वजह से भी पायरिया हो जाता है। पायरिया से ग्रस्त होने पर दांत ढीले होकर हिलने लग जाते हैं, मसूड़ों से मवाद और रक्त निकलने लग जाता है, दांतों पर कड़ी पपड़ियाँ जम जाती हैं, वहीं मुंह से दुर्गंध भी आने लग जाती है। लेकिन दोस्तों, आज मैं आपके लिए इस समस्या से राहत पाने के लिए कुछ बहुत ही प्रभावशाली घरेलू नुस्खे लाई हूँ, जिन्हें अपनाकर आप पायरिया रोग से राहत पा सकते हैं। इसे जानने से पहले सबसे पहले तो एक निवेदन उन लोगों से करना चाहूँगी जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं। कृपया सब्सक्राइब का बटन दबाकर हमारी सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। दोस्तों, सबसे पहला जो नुस्खा है जो मैं आपको बताने वाली हूँ, उसके लिए आपको आवश्यकता होगी दालचीनी, काली मिर्च, भुना हुआ धनिया, भुना हुआ नीला थोथा, कपूर कचरी, सेंधा नमक, मस्तगी, चोप चीनी, इन सभी की आपको 10-10 ग्राम की आवश्यकता होगी। इसके अलावा पपड़िया कत्था 20 ग्राम और माजूफल 5 नग। दोस्तों, ये सारी चीज़ें आपको पंसारी के यहाँ पर आसानी से मिल जाएंगी। इन सबको मिलाकर इसका एक बारीक चूर्ण बना लीजिए। फिर बारीक छलनी से छानकर किसी बोतल में भरकर इसे रख दीजिए। यह जो मंजन है वो आपको नियमित रूप से सुबह शाम उपयोग करना है। इससे आपका पायरिया रोग बहुत ही जल्दी खत्म हो जाएगा। साथ ही दांत और मसूड़े लंबे समय तक मजबूत और स्वस्थ भी बने रहेंगे।
इसके अलावा दोस्तों एक और नुस्खा है जिसके लिए आपको सेंधा नमक 30 ग्राम, बादाम का जलाया हुआ छिलका 10 ग्राम, कपूर 1 ग्राम, काली मिर्च 5 ग्राम, फिटकरी भस्म 2 ग्राम, अकरकरा 2 ग्राम और लौंग 2 ग्राम की आवश्यकता होगी। ये सारी चीज़ें भी आपको पंसारी के यहाँ पे मिल जाएंगी। दोस्तों इन सबको भी मिलाकर बारीक पीस लीजिए। फिर इस मंजन को भी सुबह शाम दांतों पर हल्के हाथों से मसाज कीजिए। दोस्तों आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपको हल्के हाथों से ही मालिश करना है, नहीं तो इससे आपके मसूड़े छिल सकते हैं। फिर दोस्तों कम से कम आधा घंटा रखने के बाद ही कुल्ला कीजिए। फिर इससे भी पायरिया रोग बहुत ही जल्दी ठीक हो जाता है। साथ ही मसूड़ों से खून आना भी बहुत जल्दी बंद हो जाता है। तो दोस्तों आप इनमें से किसी भी उपाय को करके पायरिया से छुटकारा पा सकते हैं। ये बहुत ही प्रभावशाली उपचार है पायरिया के लिए। इसे ज़रूर से ज़रूर करके देखिएगा, इससे आपको निश्चित तौर पर ही लाभ मिलेगा। और आपको हमारे द्वारा दी गई यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आपको आज की जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अपना कीमती समय देने के लिए आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।